Hello everyone, I welcome to all of you in this video. Friends, इस वीडियो में आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में आज हम पढ़ेंगे General Knowledge के कुछ MCQs जो मिसलिनियस चैप्टर में से लिए गए हैं, आपके General Knowledge के रिलेटेड है। Jkpsi के एग्जाम के लिए तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सारे जितने भी क्वेश्चन हैं रिलेटेड Jkpsi ही हैं। और VLW के एग्ज़ाम के लिए भी यहाँ पे ज्योग्राफी के और पॉलिटी के क्वेश्चन यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट देखने को मिल सकते हैं। तो हिस्ट्री के रिलेटेड भी आपको चीज़ें इंपॉर्टेंट देखने को मिल सकती हैं VLW के लिए। तो बच्चे बहुत से रहते हैं कि सर एंशिएंट हिस्ट्री हमें क्या VLW के एग्जाम के लिए पढ़नी है? तो बिल्कुल नहीं पढ़नी, आपको मॉडर्न हिस्ट्री पढ़नी है। वहाँ पे दिया गया है कि special reference to freedom movement, freedom movement भी आपको पढ़नी है और मॉडर्न हिस्ट्री का भी पोर्शन आपका 1857 का जो दौर है वहाँ से चीज़ें को पढ़ना है। और जो वायसराय, गवर्नर जनरल वगैरह वो चीज़ें भी आपको कवर करनी है उसमें। और उसके बाद इस वीडियो में आज करेंगे हम लगभग लगभग 40 प्लस क्वेश्चन, और वीडियो को एंड तक जरूर बने रहिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो JK practice को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको, आपको एक इंपॉर्टेंट अपडेट भी देना चाहता हूं। तो अपडेट मैं आपके, आपके लिए ये लेके आया हूँ। ये चीज़ पहले भी कंडक्ट हुई थी उधमपुर डिस्ट्रिक्ट में, तो अब इस बार फिर से ये एक फ्री लास्ट टेस्ट होगा, फ्री कंडक्ट होने जा रहा है उधमपुर डिस्ट्रिक्ट में। जो भी यहाँ पे उधमपुर डिस्ट्रिक्ट के कैंडिडेट्स हैं, क्योंकि JK practice ये चीज़ें मैं आपको पूरी डिटेल में अभी बताऊंगा। इसमें ट्वेंटिथ नवंबर को संडे को आपका एक मॉक टेस्ट कंडक्ट होने जा रहा है सुबह 10 बजे। और ये कहाँ पे कंडक्ट होगा? फ्री, कोई भी जो बच्चा इस इंस्टीट्यूट में, इस इंस्टीट्यूट का नाम देख सकते हो, पनेशिया क्लासेस J&K Udhampur में ही, फ्री फॉर एवरीवन, कोई भी बच्चा यहाँ पे जा सकता है। अगर आप कहीं से भी, अगर आप पॉसिबल है उधमपुर में आना तो आप आ सकते हो। और ये सबसे बड़ी बात है कि ये इसका जो मोड है ओ एम आर बेस्ड होगा, क्योंकि इससे पहले जो एक एग्ज़ाम हुआ था इनका मॉक टेस्ट इन्होंने कंडक्ट किया था Jkpsc का, तो उसमें उन्होंने भी जनरल स्टडी का पूरा कंडक्ट किया था। बट इस बार क्या है कि जो 120 क्वेश्चन यहाँ पे हैं वो सारे क्वेश्चन JK practice द्वारा सेट किए गए हैं। JK practice द्वारा सेट करने का मतलब ये है कि आपको सारे के सारे जितने भी टॉपिक हैं आपको सारे रिवाइज़ करके जाना है और अपना स्कोर वहाँ पे चेक करना है। और ये सारा का सारा जो क्वेश्चन पेपर है 120 क्वेश्चन है जिसमें है 150 मार्क्स का जो टोटल है, और इसका आपको क्वेश्चन पेपर भी वहाँ पे मिल जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट। आपको कोई कॉस्ट वहाँ पे पे नहीं करनी है, सिर्फ आपने बताना है कि किस आ, किस वे से आप आए हो, जेके चैनल का नाम ले सकते हो JK practice का, तो वो आपको एंट्री दे देंगे। तो ये इस दिए गए व्हाट्सएप इस नंबर पे आप फ़ोन कर सकते हो अगर आपको एड्रेस का नहीं पता है। एड्रेस यहाँ पे दिया गया, जो उधमपुर के स्टूडेंट्स हैं उनको इस एड्रेस का मालूम होगा। कुछ बच्चे गए भी थे उस इंस्टीट्यूट में जो प्रीवियस मॉक टेस्ट हुआ, पर इस बार का जो मॉक टेस्ट है वो 120 मार्क्स का होने वाला है और ये फ्री फॉर एवरीवन के लिए आप जा सकते हो। इस दिए गए नंबर पर आप व्हाट्सएप कर सकते हो।
मैसेज कर सकते हो, फ़ोन कर सकते हो, कोई भी हेल्प चाहिए आप इस नंबर पे कर सकते हो, वो आपको पूरा एड्रेस लोकेशन बता देंगे। याद रखिएगा इस आने वाले संडे को, आज परसों की बात ही है, तो संडे को ये एग्ज़ाम है दस बजे, तो आपको इसका क्वेश्चन पेपर भी दिया जाएगा और आपको इसका फ्री ऑफ कॉस्ट, आपको कोई कास्ट पे नहीं करनी है, free of free of cost mock test ये कंडक्ट हो रहा है सब इंस्पेक्टर। और ये जो पेपर है ये JK practice द्वारा ही सेट किया गया है। तो चलिए फिर करते हैं आज का लेक्चर स्टार्ट बिना टाइम वेस्ट के। आगे हमने बड़ा टाइम वेस्ट कर लिया इस वीडियो में। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, जल्दी से देखिए, इसका आंसर मार्क कीजिएगा। बहुत सारा अच्छा प्यार मिल रहा है आप सभी स्टूडेंट्स का, अच्छे से आप वीडियोस को बहुत इंटरेस्टिंग वे में ले रहे हो, तो इससे इससे हमें और ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है और हम आपके लिए क्वेश्चन प्लस के साथ आपको free of cost PDF provide करने की कोशिश कर सकते हैं। बोल रहा है कि quit India movement was launched by Mahatma Gandhi in, किस ईयर में क्विट इंडिया मूवमेंट लॉन्च किया गया था? 1885 में। ये देखिए 1885 में आईएनसी की इस्टेब्लिशमेंट हुई थी, इंडियन नेशनल कांग्रेस की, ठीक है। 1942 में, 1947 में क्या हुआ था कि इंडिया हमारा इंडिपेंडेंट हो गया था, ठीक है। और 1942 is the right option related to quit India movement, ठीक है। 1942 में ये चीज़ पॉसिबल हुई थी, ठीक है। जब मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ोगे इस तरह का क्वेश्चन जो है बीएलडब्ल्यू के एग्जाम के लिए पूछा जा सकता है, Jkpsc में भी पूछा जाएगा, हर एग्जाम में पूछा जा सकता है। अब साइंस के रिलेटेड क्वेश्चन आया है, बीएलडब्ल्यू वालों के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। When iron is rusted it is, जब आयरन को रस्टेड लगती है यानी कि जंग लगता है तो वो क्या कहलाता है? रिडक्शन कहलाता है, ऑक्सीडाइज कहलाता है, इवेपोरेशन कहलाता है या फिर डिकम्पोज्ड कहलाता है। मैं आपको एक बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में अगर मैं बात करूं तो बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में आपको ये लेक्चर प्रोवाइड करने की कोशिश करता हूं डेली बेसिस पे, कि सारों को, सभी बच्चों को ये एक ईजी लैंग्वेज में चीज़ें समझ आ जाएँ। आयरन को जब रस्टेड लगती है तो वो ऑक्सीडाइज होता है, क्या होता है? ऑक्सीडेशन कह सकते हो, ऑक्सीडाइज कर सकते हो, ठीक है। अब जब इसको रस्टेड लगती है तो एक क्वेश्चन आपको ये भी बन सकता है कि व्हेन आयरन हीटिंग, जब आयरन को हीट किया जाता है तो फिर क्या होता है? इट इज़, याद रखना ये क्वेश्चन पूछा गया है किसी एग्जाम में, ये क्या होता है? एक्सपेंडेड द साइज, इसका जो साइज होता है वो एक्सपेंड हो जाता है, ये आपने चीज़ खुद देखी होगी, एक्सपेंडेड इन साइज, साइज इसका बड़ा हो जाता है। तो याद रखना ये पॉइंट्स भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको लिखवाई। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट ये क्या कहता है कि आयरन मेल्टिंग पॉइंट क्या कहलाता है? आयरन का मेल्टिंग पॉइंट भी तो होता होगा, आयरन का मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है? मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक हज़ार पाँच सौ अठतीस डिग्री सेल्सियस पे आयरन जो आपका मेल्ट हो जाता है। याद रखना ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चीज़ें जो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट होगी मैं वही आपको इस वीडियो में करवाऊंगा। एक्स्ट्रा जिस पे मैं ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ क्वेश्चन पे, तो समझ लीजिएगा वो चीज़ें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि who was the chairman of drafting committee of the constitution assembly. देखिए B L W panchayat secretary के एग्जाम में भी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आपको चीज़ों को ऐसे पढ़ना है कि, कि ऑलराउंडेड पढ़नी है चीज़ें, कि आप पर्टिकुलर एग्जाम की तैयारी नहीं करो, कोई भी एग्जाम आए सामने जिसका सिलेबस सेम हो तो आप चीज़ों को ईजिली हैंडल कर सको। Who was the chairman of the drafting committee of the constitute assembly, कौन थे ड्राफ्टिंग कमेटी के कॉन्स्टिट्यूशन के असेंबली के, अ, मैम चेयरमैन कौन थे? क्या वो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, बी आर अंबेडकर थे या फिर के एम मुंशी थे? तो वो थे डॉक्टर बी आर राव अंबेडकर। ठीक है, बी आर जो अंबेडकर है इनको फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, इनका बहुत ही बड़ा योगदान है हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। उसके बाद बोलता है कि which dynasty of Delhi Sultanate ruled for the shortest period. कौन सी इनमें से जो डायनेस्टी है जिसका जो, अ, रूल करने का जो पीरियड था वो काफ़ी छोटा देखने को मिला है इंडियन हिस्ट्री में। अगर ये क्वेश्चन की बात करूँ तो मिडिवल हिस्ट्री से आपका क्वेश्चन अराइज हो रहा है, देखिएगा जल्दी से इसका आंसर मार्क कीजिएगा। अगर आपको आता है तो वेल एंड गुड, नहीं आता है तो वेट कीजिएगा आंसर का। क्वेश्चन नंबर फोर है, तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है खिलजी, खिलजी डायनेस्टी। खिलजी जो डायनेस्टी थी, दिल्ली सल्तनत जब आप पढ़ोगे इसका जो पीरियड था वो कब तक, कब से लेकर कब तक था? ट्वेल्व हंड्रेड सिक्स से लेके ट्वेल्व हंड्रेड नाइनटीन तक, ये इसका पीरियड था खिलजी डायनेस्टी का। इस पीरियड में इन्होंने रूल किया, आप देख सकते हो लगभग लगभग अगर बात करूँ एटी फोर ईयर्स भी अगर ये कह रहा है कि शॉर्टेस्ट पीरियड था इनका रूल करने का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें आपको हर एक सब्जेक्ट का क्वेश्चन देखने को मिलेगा। Idea of the preamble has been borrowed in Indian constitution from the constitution of, कहाँ से बोरो किया गया था इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन प्रियम्बल का आइडिया इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में लाया गया, इटली, कनाडा, फ्रांस या फिर यूएसए। तो इसका जो आइडिया था वो कहाँ से किया गया, यूएसए से। ठीक है, प्रियम्बल के बारे में हम ऑलरेडी पहले भी डिस्कशन कर चुके हैं हमारी जो प्रीवियस वीडियोस हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ। हिस्ट्री की सीरीज चल रही है, इंडियन हिस्ट्री की सीरीज चल रही है, ज्योग्राफी की सीरीज चल रही है, लेक्चर नंबर थर्ड हो चुका है आज का हमारा चल रहा है। इंडियन हिस्ट्री का थर्ड लेक्चर भी हो चुका है। Black mountains are located in, black जो माउंटेन्स है वो कहाँ पे लोकेटेड करती हैं, तो वो है आपकी कहाँ पे, यूएस में, यूएसए में, यूनाइटेड स्टेट अमेरिका में। हनुकाहा, देखिए इस तरह के जो है ना ब्लू माउंटेन्स वगैरह, ये क्वेश्चन जो एग्जाम रहता है ना अपना सीजीएल एसएससी के जो एग्जाम रहते हैं वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहते हैं इस तरह के क्वेश्चन को अराइज किया जाए। Hanukkah the festival of light is associated with which one of the following religion. Hanukkah एक फेस्टिवल है, फेस्टिवल ऑफ लाइट जिसको हम कह सकते हैं, वो किस रिलीजन से रिलेट करता है, ज्यूइश से, हिंदू से, जैन से या फिर क्रिश्चियन से। तो ये जो हिंदू हनुकाह जो फेस्टिवल है ये रिलेट करता है ज्यूइश से।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Mauna Loa is an active volcano of. Mauna Loa एक एक्टिव वोल्केनो है कहाँ पे? अलास्का, हवाई, इटली या जापान में। तो दोस्तों ये जो मानुलुआ जो एक्टिव वोल्केनो है ये कहाँ पे है? हवाईन, हवाईन कुछ ऐसी नाम का जगह है, यहाँ पे कंप्लीट नहीं दिया है, ठीक है। मानालुआ का मतलब यहाँ पे क्या होता है कि long mountain, long mountain, long mountain इसका मतलब होता है। ये माउंटेन लिखा है, अच्छे से नहीं लिखा गया, ठीक है, लॉन्ग माउंटेन। उसके बाद कहता है कि इसको हम एक नाम से और भी जानते हैं, जिसको कह सकते हैं हम शील्ड वोल्केनो। शील्ड वोल्केनो के नाम से भी हम इसको जानते हैं, शील्ड वोल्केनो, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि which new department was started by Muhammad bin Tughlaq for the development of agriculture. Agriculture की डेवलपमेंट के लिए मोहम्मद बिन तुगलक ने एक यहाँ पे डिपार्टमेंट स्टार्ट किया जिसका नाम था दीवान आई कोही। दीवान कोही जो था, इसका मेन मोटिव क्या था कि इनका जो मेन मोटिव था कि सेटअप, सेटअप किया गया जो डिपार्टमेंट किसके लिए, बैरन जो लैंड होती है अंडर कल्टीवेशन, जो भी बंजर खेत जो रहते हैं उनको कल्टीवेशन के अंडर में लाना था। दीवान कोही एक डिपार्टमेंट स्टैब्लिश किया गया किसके द्वारा, मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है कि बैरन जो लैंड है यानी कि जहाँ पे कुछ भी नहीं होता है, अन, जहाँ जो जो लैंड फर्टिलाइज नहीं है, तो उसको क्या करेंगे, वो कन्वर्ट करेंगे कल्टीवेशन लैंड में। उसके बाद आता है कि which one of the following planets को रोटेट्स क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज कैसे होता है, जैसे आपकी घड़ी चलती है इस तरफ, इस तरफ, ठीक है, इस तरफ क्लॉकवाइज होता है। कौन सा इनमें से, अर्थ है, मार्स है, वीनस है या फिर मरकरी है। जो प्लैनेट क्लॉकवाइज मूव करता है उसको बोलते हैं हम वीनस। इसके साथ एक और आता है उसको बोलते हैं यूरेनस। ये दो ऐसे ओनली टू ऐसे प्लैनेट हैं जो कि रोटेट करते हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। याद रखना ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जामिनर आपको पूछ सकता है। अगर इनकी डायरेक्शन पूछी जाएगी तो आपने बोला है east to west, east to west ये मूव करते हैं, ठीक है, ईस्ट टू वेस्ट ये मूव करते हैं वेनस। और एक चीज़ और है, ये भी आपको पूछा जा सकता है एग्जामिनर कि कौन सा प्लैनेट जो है वो सिमिलर है अर्थ की तरह, अर्थ की तरह सिमिलर है, तो वो है आपका Venus, similar to area size. Jupiter जो होता है, जुपिटर जो है सबसे बड़ा प्लैनेट है, biggest in size, Jupiter planet.
Nuclear fuel in the sun is, nuclear जो फ्यूल होता है सन वो, वो क्या है, उसको हाइड्रोजन के नाम से जानते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए, गवर्नर जो होगा स्टेट का उसको अपॉइंट कौन करेगा, अपॉइंटमेंट कौन देगा उसको? जैसे कि आपके लेफ्टिनेंट गवर्नर जो हैं उनको किसने अपॉइंट किया, प्रेसिडेंट द्वारा। तो इंडिया के जो प्रेसिडेंट होंगे वो उनको अपॉइंट करेंगे, नियुक्ति देंगे। वो कितने पीरियड के लिए, फाइव साल, फाइव ईयर के लिए, फाइव ईयर्स के पीरियड के लिए। और एलिजिबल जो उनकी एज होनी चाहिए वो थर्टी फाइव ईयर्स होनी चाहिए। किसकी, गवर्नर की एज। ये काफ़ी छोटे छोटे पॉइंट्स हैं जो jkpsi आपको पूछेगा, ठीक है। Next question, Gautam Buddha gave this first sermon at, कहाँ पे उन्होंने अपना फर्स्ट सरमन दिया था? वो दिया था सारनाथ में, कपिलवस्तु में, वैशाली में, कुशीनगर में, तो वो दिया था सारनाथ में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, which was the port city of the Indus valley civilization. Indus valley civilization की पोर्ट सिटी कौन सी थी? तो वो थी आपकी कालीबंगन, कोटदीजी, लोथल या फिर मोहनजोदारो। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है मोहनजोदारो। काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन है। आईबीसी के बारे में हम ऑलरेडी बड़ी डिस्कशन कर चुके हैं, जितनी आपको एग्जामिनर पूछ सकता है उतनी मैंने करवा दी है। मैकमोहन जो लाइन है वो इंटरनेशनल बॉर्डर बनाती है किन दो देशों के बीच में? पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में, इंडिया और चाइना के बीच में, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो बनाती है वो रेड क्लिफ बनाती है, इंडिया और नेपाल के बीच में। तो ये बनाती है इंडिया और चाइना के बीच में मैकमोहन जो लाइन है, international border line between the India and China country. दो बार क्वेश्चन आ गया। किसको हम नेपोलियन ऑफ इंडिया बोलते हैं? किसको? चंद्रगुप्ता सेकंड को, समुद्रगुप्ता को, चंद्रगुप्ता वन को या फिर चंद्रगुप्त मौर्य को? तो ये आपका जो क्वेश्चन है ये आपका एंशिएंट हिस्ट्री से अराइज हुआ है, तो हम बोलते हैं समुद्रगुप्ता को Napoleon of India. Next question आता है कि which one of the following is the longest river in the world. World की सबसे बड़ी रिवर कौन सी है? कौन सी है सबसे बड़ी रिवर? तो वो है आपकी गंगा। गंगा नहीं है, अमेज़न भी नहीं है, नाइल। नाइल जो रिवर है वो लॉन्गेस्ट रिवर है वर्ल्ड की। अफ्रीकन रिवर है, रिवर अफ्रीकन रिवर है, और ये मैं आपको बता दूं दस कंट्रीज़ को टच करती है। अफ्रीका जो कॉन्टिनेंट है उसके दस कंट्रीज़ को ये टच करती है। उनके नाम आपको पता होना ज़रूरी नहीं है इतना, क्योंकि ज़्यादा चीज़ें हैं। तो अगर वर्ल्ड के रिलेटेड चीज़ आ जाए ज्योग्राफी की तो फिर होता है इतना, क्योंकि jkssb ने कोई भी वर्ल्ड का क्वेश्चन इतना ख़ास नहीं पूछा था। उसके बाद आता है कि who was the first president at Surat Surat session of Congress 1907।
1907 में जब सूरत सेशन हुआ 1907 में, तो उस टाइम के प्रेसिडेंट कौन रखे गए थे उन्होंने? तो दोस्तों उस टाइम क्या हुआ था कि एक्सट्रीमिस्ट और मॉडर्निस्ट इन दोनों को डिवाइड कर दिया गया, अलग अलग कर दिया गया, अलग अलग इनके मेंबर बना दिए कि कौन किसको हेड करेगा, ठीक है। तो रास बिहारी बोस कौन थे? रास बिहारी बोस को प्रेसिडेंट बनाया गया सूरत सेशन में। और दोस्तों उनका ये कहना था, जो एक्सट्रीमिस्ट थे वो चाहते थे कि रास बिहारी बोस ना बने, लाला लाजपत को बनाया जाए, ठीक है जी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि India political parties are given given recognition by, recognition by किसके द्वारा? इलेक्शन कमीशन, ठीक है। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि पॉलिटी के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में दिए गए हैं। अब आता है कि who is hailed as the god of medicine by the practitioners of Ayurveda. ये क्वेश्चन मैंने आपको पढ़ाया था कि गॉड ऑफ मेडिसिन कौन था? Dhanvantari, Dhanvantari. Junagadh rock inscription associated to, कहाँ पे ये एसोसिएट करती हैं? ये एंशिएंट हिस्ट्री से क्वेश्चन आए हैं, अगर कोई बच्चा कंफ्यूज हो रहा है कि चीज़ें कहाँ से ली गई हैं, ये एंशिएंट हिस्ट्री से है। रुद्रादमन, रुद्रादमन इसको एसोसिएट करते हैं। उसके बाद आती है कि नालंदा जो यूनिवर्सिटी थी was a great centre of learning specially in Buddhism का जो ये चीज़ था, इसको ये ग्रेट सेंटर था बुद्धिज़्म को लर्न करने का, नालंदा यूनिवर्सिटी। काफ़ी important question. The word Satyameva Jayate in the state envelope of India were taken from, ये मैंने आपको बताया था कि वेद कितने प्रकार के होते हैं, उपनिषद क्या है, last Vedanta of the Vedic period. Famous rock cut temple of Kailasa कहाँ पे ये लोकेटेड है? अजंता की बात कर रहा है, बदामी की बात कर रहा है, चालुक्यास, बदामी वही चालुक्यास, महाबलीपुरम की बात कर रहा है, इलोरा। इलोरा जो है इसका राइट ऑप्शन है Ellora rock cut temple of Kailasa, ठीक है, जिसको बनाया था कृष्णा वन ने, I think ये चीज़ टेम्पल की बात की थी। कृष्णा वन एक रूलर थे, ये याद रखना, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट नॉलेज के लिए बेटर है। Harappan civilization was discovered in, Harappa जो सिविलाइजेशन था उसको कब कवर किया? 1921 में इसको कवर किया गया। The Lok Sabha is called the in session for the at least how many times in year, उनका जो सेशन होगा वो कितने टाइम किया जाएगा? तो वो टू टाइम्स, ट्वाइस। अब एक चीज़ इंपॉर्टेंट पता क्या है यहाँ पे, अब मुझे याद नहीं आ रहा है कि ये किस एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था, जेकेपीएससी में पूछा गया था। एक तो होती है लोकसभा, दूसरी होती है राज्यसभा, ठीक है। राज्यसभा का जो मैट कलर होता है ना वो कौन सा होता है? मैट कलर देखा होगा कि राज्यसभा में जब कोई बिल वगैरह पास हो रहा होता है वहाँ पे जो मैट होते हैं उनका जो कलर है वो कौन सा है? रेड कलर है। याद रखना ये most and most important question है, ये किसी ना किसी एग्जाम में क्वेश्चन आया था, मुझे याद नहीं आ रहा है अब। लोकसभा का जो होता है ना मैट का कलर वो होता है ग्रीन कलर, ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, इन पे आपको पता होना चाहिए। आप कोई भी यार अपने टीवी पे लगा दो लोकसभा राज्यसभा, तो वहाँ पे जो उनका लोगो है वो भी आपको इन्हीं कलर में देखने को मिलेगा। Which among the following is the sacred book of the Buddhist? Buddhist की यहाँ पे धार्मिक बुक कौन सी है? उपनिषद, वेदास, त्रिपिटका या फिर जटास, Jatakas, Jatakas. Tripitaka is the right option, C option is the correct option. Which of the following domestic animals was absent in the terracottas of the Indus Valley civilization? मैंने आपको बताया था कि बफेलो का भी वहाँ पे देखने जिक्र हुआ है, शिप भी वहाँ पे देखने को मिली है, पिग भी देखने को मिला है, काऊ और लाइन का वहाँ पे कोई जिक्र नहीं है। याद रखना ये दो ऐसे एनिमल थे जो हमें इंडस वैली सिविलाइजेशन में देखने को नहीं मिले। काऊ क्या हुआ कि जो आर्यन जब आए, वैदिक लिटरेचर जब आया, वैदिक पीरियड जब आया, तब क्या हुआ कि आर्यन, आर्यन जो थे वो उन्होंने सब तब इस चीज़ को जाना शुरू किया गाय को, और तब वो उनका जो स्टेबल फूड था वो क्या था, मिल्क और प्रोडक्ट्स, मिल्क देयर प्रोडक्ट्स, ये चीज़ें उनकी खाने पीने वाली थी। अब कहता है कि चालुक्य डायनेस्टी को सुसीड करने वाले कौन थे, तो वो थे राष्ट्रकूटास। चालुक्य डायनेस्टी के बाद कौन सा आया, राष्ट्रकूटास। उसके बाद आता है कि who was first known Gupta ruler. Gupta ruler किसको, देखिए अगर एग्जाम में अगर आपको श्री गुप्ता ऑप्शन होगा तो आप इसी पे टिक करना, क्योंकि इसका राइट ऑप्शन यही है। फाउंडर अगर पूछा जाएगा तो चंद्रगुप्ता ये कहलाता है। दो बुक्स हैं, बुक्स पे देख लो, बुक्स पे आपको क्या बोलेगा, चंद्रगुप्ता वन। गूगल पे करोगे कि who was the founder of Gupta ruler, Gupta dynasty के फाउंडर, तो चंद्रगुप्ता वन दिखाएगा। यहाँ पे पूछा कि first known the Gupta ruler कौन थे, तो वो श्री गुप्ता। फाउंडर कौन थे, चंद्रगुप्ता वन, यहाँ पे बात की गई है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि which one of the following state of India is the only floating in the world situation. Floating park यहाँ पे आपको देखने को मिलता है पूरे वर्ल्ड में। इस तरह के क्वेश्चन जो होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इस तरह के क्वेश्चन को आपका नॉलेज ज़्यादा अवेयर होना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये वर्ल्ड की बात कर रहा है, वर्ल्ड में तो मेघालय तो नहीं हो सकता, Manipur, Manipur is the right option, right option. Tripura नहीं है, ठीक है, याद रखना। इसका नाम है केबुल नेशनल पार्क। अभी यहाँ पे आता है कि under which state the president of India declare the president rule in India. जो प्रेसिडेंट होता है वो किस आर्टिकल के तहत प्रेसिडेंट रूल लगा सकता है इंडिया में? प्रेसिडेंट रूल कब लगता है कि जब स्टेट की गवर्नमेंट कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविज़न को फॉलो नहीं कर पाता है, अच्छे से उनका काम नहीं चल सकता है, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविज़न को लेकर वो अच्छे से स्टेट को रन नहीं कर सकते, तब क्या होता है कि वहाँ पे प्रेसिडेंट रूल लग जाता है। किस आर्टिकल के तहत लगता है? आर्टिकल 356 के तहत लगता है, ठीक है। और ये, ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट है कि फर्स्ट जो स्टेट थी वहाँ कौन सी स्टेट थी फर्स्ट यहाँ पे प्रेसिडेंट रूल लगा था, तो वो थी केरला। केरला किस समय की बात है? 1959 की बात है। और ये इम्पोज्ड कब हुआ था? प्रेसिडेंट रूल 1951 में, पंजाब में।
Which one of the following is the primary rock? Primary rock किसको बोलते हैं? सेडिमेंट्री रॉक को, इग्निशियस रॉक को, मेटामॉर्फिक रॉक को। देखिए इग्निशियस रॉक पता कौन सी होती है? जैसे मैं आपको बोलूँ कि हिमालयस होगी आपकी, हिमाद्री होगी, इग्निशियस रॉक है, ठीक है। उसके बाद आती हैं सेडिमेंट्री रॉक्स। सेडिमेंट्री रॉक्स जैसे मैं आपको कह सकता हूँ कि कोल, कोल जो है एग्जाम्पल है किसकी? सेडिमेंट्री रॉक की, बेस्ट एग्जाम्पल कोल। कोल की खानों में हीरे को है पहचानते। हनी सिंह का गाना सुना आपने? डायमंड, कोयले की खानों से निकाला जाता है डायमंड। और डायमंड कौन सी रॉक है? मेटामॉर्फिक। मेटामॉर्फिक जो है वो किसके कंपोज से बना है? इग्निशियस प्लस सेडिमेंट्री, ठीक है। इन दो के कंपो दोनों को कंपाइल करके कौन बनना है? Metamorphic rock. ये तीन तरह की रॉक हैं, अच्छे से पढ़ लो, पूरा ध्यान कवर हो जाएगा। अब क्वेश्चन पूछा गया था कि जो अपनी हिमाद्री जो हिमालयस हैं वो कौन सी रॉक में आते हैं, तो वो उसका राइट ऑप्शन जो इग्निशियस है, सेडिमेंट्री नहीं है, ठीक है। पहले आपकी इग्निशियस रॉक बनती है, सेकेंडरी पूछा जाएगा सेडिमेंट्री, फिर उसके बाद आती है मेटामॉर्फिक। तीन तरह की रॉक होती है। इसे फोलो चार्ट में बता देते हैं। पहले आ गई आपकी इग्निशियस रॉक, फिर उसके बाद आती हैं सेडिमेंट्री रॉक्स, फिर आती हैं मेटामॉर्फिक रॉक। और ये क्वेश्चन जो है वर्ल्ड की ज्योग्राफी से आया है। वर्ल्ड की ज्योग्राफी से लेके इंडिया की ज्योग्राफी तक क्वेश्चन आपको पूछे जा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए, retreating monsoon gives rainfall to. Retreating जो मानसून होता है वो रेनफॉल कहाँ कर जाता है? ये मान लो हमारा इंडिया है, ठीक है, साउथ वेस्ट मानसून आए अर्ली जून में, ठीक है, ये ब्रांचेस आई अरबियन सी से, तो ये ब्रांचेस सबसे ज़्यादा बारिश कहाँ करती हैं? केरला में, कोस्टल एरिया में, यहाँ पे वेस्टर्न घाट में। और ये क्या होता है, एक होती है विंडवर्ड साइड, ये होती है पहाड़ी, सिंपल। ये आई बारिश आई, ठीक है, जो विंड्स आती हैं इन हिमालयस के साथ टकराती हैं, इन जो पर्वत होती हैं ये यहाँ पे टकराती हैं, तो इनको बोलते हैं हम विंडवर्ड साइड। विंडवर्ड साइड क्या होता है कि यहाँ पे सारी बारिश हो सकती है, जो वेस्टर्न घाट है यहाँ पे पहाड़ियाँ हैं और ये पहाड़ियों के साथ टकराते क्या होता है कि केरला में सारी बारिश हो जाती है, पर कुछ ये पर्वतों से टकरा कर ये ब्रांच यहाँ मूव कर जाती हैं नॉर्थ मुंबई महाराष्ट्र वाली साइड। कुछ ब्रांच हैं, एक दो ब्रांच है जो कि बे ऑफ बंगाल से होकर जाती है, जो मेघालय में गारो खासी जैंतिया से टकरा के मेघालय में मैनसराम, कुछ ऐसा प्रोनाउंसिएशन करने में गलती हो रही है, मेघालय में सबसे ज़्यादा बारिश करती है साउथ वेस्ट मानसून, ठीक है। फिर क्या होता है कि जब ये सितंबर, पंद्रह सितंबर के बाद ये रिट्रीट हो जाते हैं, यानी कि मानसून की वापसी स्टार्ट होना जाती है। तमिलनाडु में ये बारिश नहीं होती, क्यों? क्योंकि ये लीवर्ड साइड आता है, पहाड़ियों के इस तरफ आता है। तो इस पैटर्न को हम कौन सी रेनफॉल बोलते हैं? इस पैटर्न को हम बोलते हैं ओरोग्राफिक रेनफॉल।
ओरोग्राफिक रेनफॉल। ये क्वेश्चन JKPSC में पूछा गया था। लीवर्ड साइड बारिश नहीं होगी, क्यों नहीं होगी? क्योंकि पहाड़ियों से विंड्स जो आती हैं वो पहाड़ियों के साथ टकराती हैं, टकराने के कारण क्या होता है, वहाँ पे बारिश हो जाती है, ठीक है, क्योंकि वो आगे मतलब कि आप, आप क्या करो, हाथ लो, ठीक है, उसको ऐसे पंखे के आगे रखो, जो स्टैंडिंग टेबल फैन होता है उसके आगे रखोगे तो आपके सीधे हाथ पे हवा लगेगी, मतलब बैक साइड इसके हवा नहीं लगेगी आपको। क्यों? क्योंकि वो आपकी लीवर्ड साइड है और विंडवर्ड साइड कौन सी है, जहाँ पे आपको हवा लग रही है। तो ठंडक कहाँ पे होगी, आपके जो यहाँ पे हवा लग रही है वहाँ पे बारिश वगैरह होगी, ठीक है, हाथ में बारिश नहीं होगी, ऐसे समझाने के लिए मैं अज्यूम कर रहे हैं। जब रिट्रीटिंग मानसून का पीरियड होगा तब क्या होगा कि मानसून रिट्रीट होंगे, यानी कि वापस जाएंगे, लैंड टू सी जाएंगे, क्योंकि विंड जो होती हैं वो high pressure to low pressure की तरफ मूव करती हैं। अर्थ का जो प्रेशर है वो हाई हो गया होगा, टेम्परेचर लो हो गया होगा, तो इस तरफ अब आप देख रहे हो कि ये जो अभी जो बारिश वगैरह हो रही है वो रिट्रीटिंग मानसून हो रही है, तो ये सबसे ज़्यादा बारिश तमिलनाडु के एरिया में करके जाती है। याद रखना, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि which one among the following cell organelles is semi permeable. ठीक है दोस्तों, क्या है कि मैं सबसे पहले एक बड़ी बात ये बता दूँ कि मैं साइंस का स्टूडेंट नहीं था, ठीक है, मेरा साइंस सब्जेक्ट था ही नहीं, क्योंकि मैंने ये चीज़ें नहीं पढ़ी हुई हैं। तो साइंस को मुझे समझाने में या फिर कुछ चीज़ों को जितना मुझे नॉलेज है मैं उतनी आपके साथ शेयर करता हूँ, ठीक है। किस सेल को हम ऑर्गेनिज्म को सेमी पैरामिएबल के नाम से जानते हैं, तो वो है न्यूक्लियस सेल को, ठीक है। Father of extremist movement in India कौन थे फादर ऑफ एक्सट्रीमिस्ट मूवमेंट के, तो वो थे आपके बाल गंगाधर तिलक। उसके बाद आता है कि next question, from where did Acharya Vinoba Bhave started the individual Satyagraha 1940? 1940 में विनोबा भावे ने क्या किया कि इंडिविजुअल सत्याग्रह को स्टार्ट किया, ठीक है। कहाँ से स्टार्ट किया? ये महाराष्ट्र की बात कर रहे हैं, महाराष्ट्र से ये चीज़ स्टार्ट हुई और विनोबा भावे द्वारा, और इसका जो राइट ऑप्शन है वो आपका बी है। इसके अकॉर्डिंग रिगार्डिंग अगर मैं बात करूँ तो और भी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो मैं आपको देने जा रहा हूँ, थोड़ा वेट कीजिएगा एक सेकेंड। इंपॉर्टेंट चीज़ जो थी आपके साथ डिस्कशन करना ज़रूरी थी क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। अब आपसे अगर पूछा जाएगा एग्जामिनर कि दिल्ली सॉरी दिल्ली चलो जो मूवमेंट थी वो किससे एसोसिएट करती थी, किस सत्याग्रह से, तो वो करती थी इंडिविजुअल सत्याग्रह से, ठीक है। अब कि यहाँ पे क्या हुआ कि विनोबा भावे, मैंने आपको आचार्य विनोबा भावे इनका पूरा नाम था, यहाँ पे इन्होंने गलती कर दी है और 1940 में ये सत्याग्रह चलाया गया। अब यहाँ पे बड़ी बात है ये आती थी कि ये कब स्टार्ट किया गया था, ये 17 अक्टूबर को स्टार्ट किया गया, ठीक है। और सेक फर्स्ट तो ये थे विनोबा भावे जो नाम है, सेकंड कौन थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, और ब्रह्मदत्त। इन तीनों को क्या किया, जेल में डाल दिया गया, अरेस्ट कर लिया गया। अगर इनको अरेस्ट नहीं करते तो दिल्ली चलो वाली जो मूवमेंट थी इसको पूरा करते, वो वहाँ पे इंडिपेंडेंस लेके आते, ठीक है, इंडिया के लिए। देख सकते हो कितना स्ट्रगल हुआ है। Only the viceroy to be assassinated in India was, कौन था वाइसरॉय जो असैसिनेटेड हुआ था इंडिया में? तो वो था लॉर्ड मायो। ये, ये फर्स्ट वाइसरॉय थे जिनकी डेथ हुई थी इंडिया में। Wait guys, wait wait, question ये हो गया, ये वाला। India universities वो first founded in the time of, किसके टाइम पे ये हुई थी? लॉर्ड कैनिंग के टाइम पे, याद रखिएगा, ये important question. Odisha world famous Konark sun temple was build by, किसके द्वारा? चंद्रगुप्ता द्वारा इसको बनाया गया था। उड़ीसा का जो फेमस कोणार्क सन टेम्पल है, सॉरी ये ऑप्शन नहीं है इसका, ये ऑप्शन नहीं है इसका, इसका आंसर है नरसिम्हा देवा, कंफ्यूजन, ठीक है, नरसिम्हा देवा इसका राइट ऑप्शन है, नरसिम्हा। चंद्रगुप्ता ने नहीं बनाया था इसको, क्योंकि ये जो नरसिम्हा देवा थे ये कौन सी डायनेस्टी से बिलोंग करते थे? गंगास, गंगास डायनेस्टी से ये लोग बिलोंग करते थे, और इसको ब्लैक पगोडा के नाम से भी जानते हैं, नागरा स्टाइल के, ठीक है, Konark sun temple. Which gas contributes most of the green house effect, कौन सी गैस है जो सबसे ज़्यादा इनमें से जो कि ग्रीन हाउस इफेक्ट में शामिल है? देखिए दोस्तों, ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या है इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। ग्रीन हाउस इफेक्ट गैसेज हैं ये, मतलब कि इनका ज़रूरी क्या हमारे लिए लाभदायक हैं या नहीं है, ये हमारे लिए बेनिफिट्स हैं। क्यों हैं? अगर चार तरह की होती हैं, वाटर वेपर, इसका राइट ऑप्शन वाटर वेपर है, ठीक है, वाटर वेपर। सेकंड की बात करूं सी ओ टू, थर्ड नंबर पे आती है मीथेन, फोर्थ नंबर पे आती है नाइट्रस ऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड। ये चार जो गैसेस है ग्रीन हाउस इफेक्ट गैसेस हैं, ठीक है। अगर ये गैसेस हमारे एटमॉस्फेयर में अवेलेबल नहीं है तो धरती का जो टेम्परेचर होगा वो कितना होगा? 180 डिग्री सेल्सियस, जहाँ पे सर्वाइव करना मुश्किल हो सकता है, नामुमकिन के बराबर है, ठीक है, माइनस एटी डिग्री सेल्सियस। अगर इनकी अगर जो तादाद है, यानी कि एवरेज पॉइंट बोलते हैं ना, जो अगर इनकी एवरेज है, अगर सही मात्रा में ये एटमॉस्फेयर में अवेलेबल हैं तो 15 डिग्री सेल्सियस हमारा टेम्परेचर होगा, जहाँ पे सर्वाइव करना प्लांट्स के लिए, एनिमल्स के लिए, ह्यूमन बींग्स के लिए पॉसिबल हो सकता है, पॉसिबल होगा fifteen percent, fifteen degree Celsius temperature में। अब क्या होगा, ग्रीन हाउस इफेक्ट गैसेस ये वाली हैं। अब ग्लोबल वार्मिंग पता क्या होता है, जब ये चारों गैसेस, ये सारी चार की चार गैसेस राइज होती हैं, बढ़ती हैं। सी ओ टू कैसे बढ़ेगी? सी ओ टू सर बढ़ेगी पॉपुलेशन इंक्रीज होने से, carbon dioxide, burning fossil fuel को वो करेंगे, बर्न करेंगे, कोल की, कोल को वो करेंगे, फॉसिल करेंगे, कोल को जलाने से। उसके बाद अगर मैं बात करूँ व्हीकल्स, गाड़ियों का धुआं वगैरह, इनसे क्या होता है कि सी ओ टू इंक्रीज़ होती है। जब सी ओ टू इंक्रीज़ होती है तो क्या होता है, ग्लोबल वार्मिंग स्टार्ट हो जाती है, यानी कि टेम्परेचर राइज करना स्टार्ट हो जाता है। जब टेम्परेचर राइज करेगा तो क्या होगा, जब एटमॉस्फेयर में सी ओ टू की मात्रा सबसे ज़्यादा हो जाती है, इसकी सबसे ज़्यादा मात्रा ही रहती है, जब ये मात्रा सबसे ज़्यादा हो जाती है, इसकी क्वान्टिटी वैल्यू जब ज़्यादा हो जाती है, तो फिर क्या होता है कि जो ग्लेशियर्स हैं वो पिघलना स्टार्ट हो जाती हैं। अगर वो ना पिघलें तो वो एक क्या होता है कि इन्वायरमेंट को बैलेंस करके रखते हैं। तो ये नहीं होना, तभी इन चीज़ों पे पाबंदी लगाई जाती है कि पोल्यूशन पर्ची वगैरह ये सारी चीज़ें होती हैं, इनसे क्या होता है ग्रीन हाउस ग्लोबल वार्मिंग होती है, ठीक है। तो नॉर्मली अगर जम्मू की बात करो तो फोर्टी डिग्री सेल्सियस तो गर्मियों में टच करता है, कहाँ फिफ्टीन डिग्री सेल्सियस नॉर्मल जो है गैसेस हैं तब वो देती हैं चार गैसेस, और फोर्टी डिग्री कहाँ पे जाके गिरता है। तो ये किसकी वजह से, जो हम अपने चीज़ों को यूज़ कर रहे हैं, जो अभी आपने देखा पंजाब में पराली वगैरह जलाई जा रही है, उससे क्या हो रहा है, सी ओ टू इंक्रीज़ हो रही है, तो जिससे ग्लोबल वार्मिंग का खतरा हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए, क्योंकि एटमॉस्फेयर में लास्ट क्वेश्चन आज का हमारा, एटमॉस्फेयर में ये सबसे ज़्यादा गैस पाई जाती है सी ओ टू। उसके बाद लास्ट एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि ये जो ग्रीन हाउस गैसेस हैं ये आपको किस प्लानट पे देखने को और भी मिल सकती हैं। ये आपको मैं देखने को मिल सकती हैं अर्थ पे, वीनस पे और मार्स पे। ये तीन प्लानट है यहाँ पे आपको ग्रीन हाउस गैसेस देखने को मिलती हैं। याद रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपको पता था तो बहुत बढ़िया, नहीं पता था तो आज आपने सीख लिया। Hailey Corbett, Jim Corbett National Park was establish to protect the which animal. ये बंगाल टाइगर को स्टैब्लिश किया गया था। कब किया गया था? नाइनटीन थर्टी सिक्स को, ठीक है, नाइनटीन थर्टी सिक्स को। और इसको एक नाम से जानते हैं, जब इसको स्टैब्लिश किया गया था तब इसका नाम था हेले, हेले नेशनल पार्क। और फिर इसको एक नाम से और भी जाना जाता था, राम रन रामगंगा, रामगंगा नाम से कुछ ऐसा नाम है, गूगल पे चेक कर लीजिएगा, रामगंगा कुछ, रनगंगा कुछ इस तरह का नाम था, जो कि मिड नाइनटीन फिफ्टी में इसका नाम चेंज कर दिया था। फिर उसके बाद ब्रिटिश के कुछ ऑफिसर थे, उनके नाम पे इसका नाम रखा गया जिम कॉर्बेट, ठीक है, नेशनल पार्क। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे कितने क्वेश्चन, फोर्टी फोर लगभग लगभग क्वेश्चन थे।
तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। इस क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स में बताना है। जिन बच्चों को इस क्वेश्चन का आंसर आता होगा उनको स्टार दिया जाएगा उनके रिप्लाई में। तो देख लीजिए इस क्वेश्चन को ध्यान से, इसका आंसर आपने होमवर्क के क्वेश्चन में बताना है। और जो बच्चे उधमपुर डिस्ट्रिक्ट से हैं उनके लिए मैंने फिर से एक अनाउंस कर, तो आप सभी के लिए फिर से वही फ्री मॉक टेस्ट है। जो भी उधमपुर डिस्ट्रिक्ट से बच्चे बिलोंग करते हैं तो उनके लिए टाइमिंग यहाँ पे देख सकते हो, 10 बजे सुबह स्टार्ट होना है। वो कंटैक्ट नंबर आप देख सकते हो, इस पर आप फ़ोन कर लीजिएगा पूरी अगर जानकारी लेना चाहते हो एग्ज़ाम वहाँ पे जाने से पहले, इंस्टीट्यूट जाने से पहले। तो इसके लिए आपको कोई पाबंदी, कोई पे, कुछ भी पे नहीं करना है। बस आपने JK practice का नाम लिख के चले जाना है। जो भी हमारी तरफ से कैंडिडेट आएंगे आपको फ्री एंट्री होगी, कुछ भी कोई कुछ नहीं बोलेगा आपको। लास्ट में क्वेश्चन पेपर दे दिया जाएगा जिसमें 120 क्वेश्चन है। घर को ले आ सकते हो, OMR sheet based होगा, 120 क्वेश्चन होंगे, 150 मार्क्स का। ये पूरा क्वेश्चन पेपर जो है JK practice द्वारा सेट किया गया है। तो अगर आपको हमारे लेक्चर अच्छे लगते हैं तो आप इस पेपर को ज़रूर दीजिएगा। So okay guys, bye and take care and God bless you to all of you. इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।